अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वीडियो बड़ी इंफॉर्मेटिव और बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है कि आज मैं बात करने जा रहा हूँ C S S Central Superior Services. अगर आप थोड़े से भी पढ़े लिखे हैं ना तो आप इसके बारे में ज़रूर जानते होंगे या आपने इसका नाम ज़रूर सुन रखा होगा। और अगर आप ग्रेजुएट हैं तो फिर तो क्या ही बात है, फिर तो आपने शायद ज़िंदगी में एक दफ़ा सी एस एस करने की ट्राई भी की हो या सी एस एस की आपने तैयारी भी शुरू की हो। तो नाजरीन, आज का जो टॉपिक है वो ये है कि हर पाकिस्तानी जो है सी एस एस करना उसकी ख्वाहिश क्यों है, क्यों हर पाकिस्तानी जो है वो ग्रेजुएट करने के बाद ये सोचता है, मुझ समेत हर पाकिस्तानी ये सोचता है कि उसको सी एस एस करना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि सी एस एस का जो एग्ज़ाम है ये एक कंपटीशन का एग्ज़ाम होता है जिससे एक ही दिन में आप कह लें जब रिज़ल्ट आता है तो इंसान ज़मीन से आसमान पर चला जाता है। मैं आपको इसकी तैयारी के मुतल्लिक, इसके पेपर्स के मुतल्लिक नहीं बताने वाला, चूँकि अगर आपने इसकी तैयारी के मुतल्लिक या ये इसका एग्ज़ाम कब होता है, अगर आपने ये सब कुछ जानना है तो बहुत सारी वीडियोस आपको सोशल मीडिया के ऊपर मिल जाएंगी, आप वो देखकर इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और है कि क्या हर पाकिस्तानी जो सी एस एस की ख्वाहिश करता है तो वो क्यों करता है? क्या प्रोटोकॉल का नशा है या फिर दौलत की लालच कह लें, दौलत की हवस कह लें, या फिर जो इसको इनको ओहदा मिलता है उस ओहदे को जो प्रोटोकॉल मिलता है, जो वाह वाह होती है, जो माशरे में बल्ले बल्ले होती है, क्या उसके लिए जो लोग हैं वो सी एस एस करते हैं? मैंने एक छोटी सी रिसर्च की, कुछ मेरे दोस्त हैं जिन्होंने पी पी एस सी जो है वो क्लियर किया हुआ है, कोई किसी ने एफ पी एस सी जो है वो क्लियर किया हुआ है। तो मैंने उनसे पूछा कि यार आप लोगों की भी ख्वाहिश है सी एस एस करना? तो वो कहते हैं डेफिनेटली, कौन है ऐसा पाकिस्तान में जिसकी ख्वाहिश सी एस एस करना नहीं है। तो फिर मैंने अगला सवाल उनसे ये किया कि यार आप अच्छी भली जॉब कर रहे हैं, मतलब कि आप लाखों नहीं तो हज़ारों रुपए तो ज़रूर कमा रहे हैं, तो फिर भी कौन सी ऐसी ख्वाहिश है सी एस एस करके भी आपने कौन सा कोई पचास लाख आपकी सैलरी हो जानी है? तो कहते हैं यार जो प्रोटोकॉल है ना वो इसमें बड़ा है, और कहते हैं कि बाद में सैलरी तो कम होती, फिर बाद में जो करप्शन होती है, सॉरी फॉर टू से जो लोग सी एस एस भी शायद ये वीडियो सुने तो मेरा मकसद उनको क्रिटिसाइज़ करना नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐसे माशरे में हमारे ऐसे लोग हैं जो सी एस एस करने के बाद जो उनका जज्बा होता है वो एकदम मर जाता है। सी एस एस करने से पहले वो ये सोचते हैं कि हम मुल्क की खिदमत करेंगे, मुल्क को जनाब जो है वो अपने इदारों को मजबूत करेंगे, लेकिन बाद में प्रैक्टिकली ऐसा देखने को नहीं मिलता और वही लोग जो है वो करप्शन की जो बहती गंगा होती है उसमें ऐसे हाथ साफ करते हैं कि बाइक से प्राडो तक और प्राडो से फिर जेट तक का सफ़र जो है वो बड़ी जल्दी तय कर लेते हैं। तो नाज़रीन, जब मैंने उनसे पूछा कि आप ये क्यों करना चाह रहे हैं तो कहते हैं यार एक तो प्रोटोकॉल है, दूसरा फिर इसमें जो है वो करप्शन है, इतना पैसा है, तो हम क्यों ना सी एस एस करें। तो जब मैंने ये देखा ना तो मेरे सेल मेरे जहन में कुछ सवाल आता है कि यार यही वजह है कि ये मुल्क जो है ना हर गुजरते दिन के साथ इतने इंटेलेक्चुअल लोग होते हैं सी एस एस वाले, इतने काबिल लोग होते हैं, फिर भी हमारे इदारे जो हैं वो तबाह होते जा रहे हैं। मुल्क जो है वो हर गुजरते दिन के साथ तरक्की करने की बजाय पीछे जो है वो हटता जा रहा है या तरक्की की जानिब उसका कदम नहीं है। नाज़रीन, एक बड़ी इंटरेस्टिंग एक तहरीर लिखी है, सोशल मीडिया के एक सारिफ हैं, पता नहीं ये मौसूफ़ कौन है, लेकिन तहरीर बड़ी अच्छी है। तो मैंने जब ये तहरीर पढ़ी तो मैंने इसको कॉपी किया, तो मैंने कहा कि चलें आप लोगों के साथ, मेरे जो व्यूअर्स हैं, जो मुझे देखते हैं, जो मुझे सुनते हैं, जो मुझसे मोहब्बत करने वाले हैं, उनके साथ ज़रा इसको शेयर करूं। तो ये तहरीर आप ज़रूर इसको सुनिएगा। ये तहरीर मैं पढ़ता हूँ। बिल गेट्स ने CSS नहीं किया, जैक मा ने CSS नहीं किया, स्टीव जॉब्स ने CSS नहीं किया, मार्क ज़ुकरबर्ग जो कि बानी हैं फेसबुक के, और फेसबुक इस वक्त दुनिया के अरबों लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, उन्होंने CSS नहीं किया। उनकी एक कंपनी की कीमत पाकिस्तान के सत्तर साल के कर्ज से ज़्यादा है। अगर वो CSS कर लेते तो आज सिर्फ DC लगे होते। कौम को अफसर नहीं, तख्लीकी ज़हन के लोग चाहिए। ये बड़ी अच्छी उसने बात की है कि तख्लीकी ज़हन वाले लोग कौम को चाहिए। अगर CSS करने वाले इतने ही काबिल हैं तो पाकिस्तान के इदारे तबाह हाल क्यों हैं? और TCS में एक भी CSS अफसर काम नहीं करता, लेकिन TCS Pakistan post से ज़्यादा मुनाफा बख्श क्यों है? आप पाकिस्तान रेलवे का हाल देख लें, आप पाकिस्तान में पुलिस का हाल देख लें, आप पाकिस्तान के तमाम बड़े और अरबों रुपए मुनाफा कमाने वाले इदारे देख लें, वहाँ कोई CSS ऑफिसर नहीं। तमाम कामयाब और मुनाफा बख्श इदारों में आपको प्रोफेशनल लोग मिलेंगे। Engro group, Arif Habib group, DG Khan cement समेत तमाम कामयाब इदारे प्रोफेशनल लोग चला रहे हैं। दुनिया में प्रोफेशनल लोगों, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स और साइंसदानों और असातिज़ा की इज़्ज़त है। ऐसे प्रोफेशनल जो अपने ममालिक को आसमान तक ले गए और बदकिस्मती से हमारे मुल्क में उल्टी गंगा बह रही है। एक प्रोफेशनल डॉक्टर और इंजीनियर के ऊपर डिप्टी कमिश्नर रोब जमाता है। ये बड़ी बात उसने की है कि एक जो MS होता है किसी हॉस्पिटल का, उसके ऊपर जिसने पाँच साल लगा के MBBS किया होता है और फिर MBBS करने के बाद वो बच्चा शुरू से मेहनती होता है। तो एक बंदा जो सिर्फ ग्रेजुएशन करने के बाद सिर्फ एक साल की तैयारी करता है या दो साल की तैयारी करता है, तो वो फिर ऐसे लोगों के ऊपर आकर रोब जमाना शुरू कर देता है, क्योंकि उसने CSS किया होता है ना। और दूसरी बात क्या करें कि जिसकी काबिलियत सिर्फ एक CSS का इम्तिहान है, पास करना है, अगर अंग्रेज़ी को CSS से निकाला जाए तो पास करने वाले हज़ारों उम्मीदवार होंगे। अंग्रेज़ी चूँकि एक बड़ी इंटरनेशनल किस्म की ज़ुबान बन चुकी है, तो हम ये समझते हैं कि काबिल सिर्फ वही है जिसको इंग्लिश आती है। जो जितनी ज़्यादा इंग्लिश के वर्ड्स जो है, अल्फाज जो है, वो अपनी लैंग्वेज में इस्तेमाल करता है या या उसकी तहरीर इंग्लिश में जितनी ज़्यादा अच्छी है तो वही काबिल है। तो नाज़रीन, यही वजह है कि CSS करने के बावजूद भी हमारे इदारे जो हैं वो हर गुज़रते दिन के साथ उनकी जो परफॉर्मेंस है, उनकी जो कारकर्दगी है, वो बैठती चली जा रही है, वो कारकर्दगी जो है वो कमज़ोर से कमज़ोर तर होती चली जा रही है। तो नाज़रीन, एंड पे मेरा मशवरा मेरा मशवरा जो स्टूडेंट्स मुझे सुन रहे हैं, जो तालिब इल्म मुझे सुन रहे हैं या जो पेरेंट्स मुझे सुन रहे हैं, वो अपने बच्चों को इस चीज़ का मशवरा दें। और स्टूडेंट अगर ख़ुद सुन रहे हैं तो फिर ये बात नोट ज़रूर कर लें कि दोस्तों सी एस एस करना बहुत ज़रूरी नहीं है, बल्कि अपने आप को जो है वो कम्पिटेंट बनाएं, अपने आप में स्किल्स जो इम्प्रूव करें ताकि हम इस मुल्क के लिए कुछ कर सकें, हम इस मुल्क की तरक्की में अपना जो है वो किरदार अदा कर सकें। एक सी एस एस उतना किरदार अदा इस मुल्क की तरक्की में नहीं कर सकता जितना एक साइंटिस्ट कर सकता है, जितना एक डॉक्टर कर सकता है या जितना एक इंजीनियर कर सकता है। तो नाज़रीन, अपने जो जो आपने जहन बना रखे हैं ना सी एस एस के ऊपर, अगर आपने तो सी एस एस करना है तो फिर इसका जो ऑब्जेक्ट है ना, फिर उसको उसी ऑब्जेक्ट के मुताबिक करें, आप मुल्क कौम की खिदमत करें। और आपका मकसद अगर सी एस एस करके सिर्फ पैसा कमाना है, लूट मार करना है, इदारों को कमज़ोर करना है, मुआशरे में जो है बल्ले बल्ले और वाह वाह करवानी है, तो फिर सी एस एस जो है ना वो हरगिज़ ना करें। कमेंट में मुझे अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आपको मेरी ये राय, मेरा ये वीलॉग कैसा लगा और आप सी एस एस के बारे में क्या ख्याल रखते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने से ज़्यादा दूसरों का और मेरे इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।